नमस्कार दोस्तों NCRT audiobooks प्रस्तुत करते हैं कक्षा 6 की हिंदी की पाठ्य पुस्तक बालराम कथा प्रस्तुत है इस पुस्तक का ग्यारहवा अध्याय लंका विजय तो आये अब शुरू करते हैं लंका कुच की तैयारियां रात भर चलती रही सभी ततपर, सभी उद्यत सुबह कूच से पहले सुग्रीव ने वानरों को संबोधित किया युद्ध के बारे में कहा, युद्ध भयानक होगा इसमें केवल वही सैनिक जाएंगे जो शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ हो जो दुर्बल हैं, यहीं रुख जाएं वानर सेना को युद्ध के नियम बताए गए रक्षा और आक्रमन के तरीके सेना किशकिंधा से दहार्ती, गरच्ती, किलकारी अंभरती रवाना हुई राम, लक्ष्मन और सुग्रीव की जैकार से आकाश गुंजुठा लाखों वानर थे, चारों और कोलाहल, वे पेड़ों पहाडों को रौंदते चले जा रहे थे इसका नित्रित्व नल कर रहे थे सुग्रीव के सेना पती, जामवन्त और हनुमान सबसे पीछे थे यह सेना की रणनीती का हिस्सा था दिन रात चलकर सेना ने महेंद्र परवत पर देरा डाला वही परवत, जहां से हनुमान ने छलांग लगाए थी समुद्र निकठी था परवत पर सेना का ध्वज लगाया गया तंबू लगे, पताकाएं हवा में लेहरा रही थी उधर, लनका में खलबली मची हुई थी राक्षसों में बेचैनी थी उनके मन में डर बैट गया था राम की शक्ती को लेकर जिसका दूथ लनका में आग लगा सकता है वह स्वयम कितना शक्तिशाली होगा नगर में चर्चा का विशय यही था लेकिन रावन इससे अनभिग्य था उसे कौन बताता किसी में इतना साहस नहीं था ये चर्चाएं विभीशन ने सुनी नगर की हताशा उनसे देखी नहीं गई ऐसी हताश सेना युद्ध नहीं कर सकती उसकी पराज़ निश्चित है वे रावन के पास गए उसे सही स्थिती बताने समझाने राम से युद्ध न किया जाए उन्होंने कहा आप सीता को लोटा दें सबका कल्यान इसी में है सीता मिल जाएंगी तो वे आक्रमन नहीं करेंगे रावन ने विभीशन की बात अनसुनी कर दी उन्हें अपने कक्ष से निकाल दिया क्रोग में वह स्वयम भी उठकर चल पड़ा सभा कक्ष की ओर उसे राम के समुद्र तट पर पहुँचने का समाचार मिल चुका था सैनिकों ने राम की सेना की पताकाएं दूर से देख ली थी विभीशन रावन के पीछे चलते रहे बोलते रहे सीता आपके गले में बधा साप है वह आपको डस लेगा इसे छोटी बात मत समझे लनका अधिराज ये संकेत महाविनाश के हैं मैं अब भी कहता हूँ सीता को लोटा दीजिए लनका बच जाएगी तुम मेरे भाई नहीं, शत्रू हो मेरे शत्रू के शुबचिन तक हो रावन का क्रोध भड़क उठा निकल जाओ यहां से मुझे तुम्हारा साथ नहीं चाहिए रावन सभागार की ओर मुड़ गया विभीशन पीछे दोनों रास्ते अलग हो गए विभीशन उसी रात लनका से निकल गए चार सहायकों के साथ उन्होंने राम के पास जाना ठीक समझा समुद्र पार राम के शिविर में अचानक खलबली मची एक वानर चिला कर सबको सावधान कर रहा था हमारे शिविर में राक्षस आ गए हैं विभीशन कुछ दूर खड़े थे वानरों ने उन्हें सुग्रीव के सामने पेश किया वानर राज मैं लनका के राजा रावन का छोटा भाई हूँ मैं राम की शरण में आया हूँ आप मुझे उनके पास पहुचा दे विभीशन के चहरे पर दर नहीं था विश्वास था शब्दों में शड्यंत्र नहीं था कातरता थी याचना थी सुग्रीव को उनकी बात पर फिर भी भरोसा नहीं हुआ मेरा नाम विभीशन है रावन ने मुझे लनका से निकाल दिया मैंने उससे सीता को लोटाने की बात कही थी क्रोध और अहनकार में चूर रावन ने मुझे सभा में अपमानत किया मैं प्रान बचा कर आया हूँ एक बार राम से मिलवा दे मैं उनसे कुछ कहना चाहता हूँ सुग्रीव राम के पास गए मन में शनका अब भी थी अगद भी उसे संदेह की द्रिष्टी से देख रहे थे राम ने बात सुनी और कहा हमें विभीशन को स्वीकार करना चाहिए मैं शरण में आये व्यक्ती को कभी निराश नहीं करता यह मेरी नीती है विभीशन को आदर से अंदर लाए विभीशन राम के पास पहुँचे राम ने उनका सतकार किया लनका का समाचार पूछा जल्दी ही विभीशन राम के विश्वास पात्र बन गए उन्होंने लनका की बहुत सी जानकारी राम को दी रावन और उसके योधाओं की शक्ती के बारे में बताया कहा रावन पर विजय प्राप्त करने के लिए बल और बुद्धी दोनों की आवश्यक्ता है विभीशन तुम चिंता मत करो राक्षस मारे जाएंगे लनका की राजगद्धी तुम्हारी होगी भविश्य तुम्हारा है राम ने कहा राम की सेना के सामने एक बड़ी चुनौती थी समुद्र उसे कैसे पार करें राम ने समुद्र से विनती की तीन दिन बैठे रहे की समुद्र रास्ता दे दे वह नहीं माना तो राम को ख्रोधा गया राम का क्रोध देखते हुए समुद्र ने उन्हें सलाह दी आपकी सेना में नल नाम का एक वानर है वह पुल बना सकता है उससे वानर सेना पार उतर जाएगी नल ने अगले ही दिन काम प्रारंब कर दिया पुल बनने लगा वानर कंकर, पत्थर, शिलाएं लाते रहे नल पुल बनाते रहे पांच दिन में पुल तैयार हो गया समुद्र को दो टुकडों में बांगता हुआ उसका घमन चूर करता हुआ सबसे पहले विभीशन पुल से उस पार गये पीछे पीछे वानर सेना सेना का अगला शिविर दूसरे तटपर बना असंभव रावन ख्रोद से चीक उठा समुद्र पर पुल कैसे बन सकता है इस समाचार से रावन को विसमया हुआ भय भी लेकिन उसने जो मन में ठान लिया था उससे डिगा नहीं उसने आदेश दिया सेना तयार की जाए युद्ध का समया पहुचा है अब दोनों सेनाय समुद्र के एक ही ओर थी उनका आमना सामना होना शेश था आक्रमन की तयारी थी रन्नीती बन चुकी थी पहले आक्रमन की योजनाओं को अंतिम रूप दिया जा रहा था रामने अपनी सेना को चार भागों में विभक्त कर दिया लनका के चार द्वार थे चोतर्फा आक्रमन होना था हर टुकडी को एक द्वार स्वापा गया रामने परवत शिखर पर चड़कर स्वयम लनका का निरीक्षन किया लनका के वैभव से वे भी चकित थे उन्होंने लक्षमन को बताया सूर्योदे हुते ही रामने आदेश दिया लनका को चारों और से घेर लिया जाए वानर सेना जैकार करती चल पड़ी इस बीच रामने अंगद को बुलाया कहा तुम लनका जाओ मेरे दूप बनकर सुलह का अंतिम प्रयास करो ताकि युद्ध टल जाए रावन से कहो की सीता को लोटा दे अन्यथा उसका अंत होगा अंगद ने ऐसा ही किया पर रावन नहीं माना राम का संदेश सुनकर रावन क्रोधित हुआ कुछ राक्षसों ने उन पर आक्रमन किया अंगद वहां से बचकर राम के पास पहुँचे कहा रावन को कोई पश्चाताप नहीं है वह हमारे साथ सुलह के लिए तयार नहीं है युद्ध चाहता है अब युद्ध ही एक मात्र विकल्प है वानर युद्ध के लिए तयार थे राम के आदेश की प्रतीक्षा में थे आदेश मिलते ही उन्होंने लनका पर चड़ाई कर दी उधर रावन के आदेश पर उसकी सेना निकल पड़ी राक्षस उतावले थे चीतकार कर रहे थे रावन के जैगोश से लगा कि आस्मान फट जाएगा वे दोड़े और वानर सेना पर तूट पड़े भया नक युद्ध हुआ हर ओर दहला देने वाला शोर हाथियों की चिंगार घोड़ों की हिन्हिनाहट रतों की सरस्राहट कोला हल रत हवा से बाते कर रहे थे तलवारे खिंच गई थी बानों से आस्मान भर गया था भाले उड़ रहे थे दोनों और के कई वीर मारे गए रावन के अनेक पराक्रमी राक्षस धेर हो गए धर्ती लाल हो गई थी क्षत विक्षत शव बिखरे थे कराहते घायलों की ओर किसी का ध्यान नहीं था शाम होने को थी मेगनाद ने राक्षस सेना को पीछे हट्ते देखा उसने अपने सेनिकों को ललकारा आगे बढ़ो हम विजय के करीब हैं मेगनाद ने सेना का नेत्रित्व सभाल लिया राक्षस उत्साह से आगे बढ़े मेगनाद की द्रिष्टी राम लक्षमन पर थी वह चिपकर युद्ध करता था मायावी था किसी को दिखाई नहीं परता था उसके बान राम और लक्षमन को लगे दोनों वहीं मुर्चित होकर गिर पड़े मेगनाद ने समझा काम हो गया उसने दोनों भायों को मृत समझ लिया वह मैदान छोड़कर मेहल की ओर दोड़ा रावन को इसकी सूचना देने रंक्षेत्र में वानर राम लक्षमन के पासे कत्र हो गये वे चिन्तित थे अशुब की आशनका से वे भीशन ने दोनों का उपचार कराया उनकी मूर्च्छा टूटी वे खड़े हुए तो वानर दल हर्ष्थवनी करने लगा अगले दिन युद्ध के लिए तैयार रावन की सेना के महाबली एक एक कर मारे जा रहे थे धूमराक्ष मारा गया वज्रद्रिष्ट धर्ती पर गिर पड़ा अकमपन कुचल कर मर गया प्रहस्त को नील ने द्वस्त कर दिया रावन को इसकी सूचनाय मिलती रही वह घबरा गया वह हरबर आकर उठा और स्वयम कमान सभाली पहली मुटभेड में वह लक्षमन पर भारी पड़ा लेकिन राम के बानों ने उसका मुकुट धर्ती पर गिरा दिया वह लज्जित होकर लोट गया अब तक रावन को राम की शक्ती का कुछ अनुमान हो गया था जब उसे कोई और रास्ता नहीं सूझा तो उसने कुम्पकर्ण को जगाया वह महाबली था पर छे महीने सोता था कुम्पकर्ण दुर्ग से बाहर आया उसे देखते ही वानर सेना में खलबली मच गई वे उसे रोकने में अक्षम थे उसने हनुमान और अंगद को घायल कर दिया लक्षमन यह युद्ध देख रहे थे उन्होंने राम की ओर देखा फिर दोनों भाईयोंने बानों की वर्षा कर उसे मार दिया कुम्पकर्ण रनभूमी के अंक में सो गया सदा के लिए रावन निराश हो गया कुम्पकर्ण पर उसे गर्व था वह उसे अपना दाहिना हाथ मानता था उसे लगा कि अब लनका में वीर नहीं है वह अनात हो गई मेगनाद ने रावन को सहारा दिया मेरे रहते आप क्यूं चिंता करते हैं मुझे युद्ध की अनुमती दे मैं दोनों भाईयों को मार कर आपके चरनों में रख दूंगा मेगनाद और लक्षमन का भीशन युद्ध हुआ मेगनाद पराक्रमी था उसने एक बार इंद्र को परास्त कर दिया और इंद्रजित कहलाया उसके बानों ने कई प्रमुक वानरों को घायल कर दिया मेगनाद को रोख पाना वानर सेना के बूते की बात नहीं थी वह चक्रवात की तरह आगे बढ़ता जो भी आसपास होता, भवस्त हो जाता वानर सेना मेगनाद की गती और शक्ती से चकित थी, चमत कृत उनके मन में निराशा बैठती जा रही थी तब लक्षमर ने उसे चुनोती दी दोनों का निशाना अचुक था बान हवा में टकराते और नश्ट हो जाते अचानक लक्षमर का एक बान उसे लगा वह घायल हो गया, जुक गया लक्षमर ने ताबर तोर बानों की बरसात कर दी आगे बढ़ना कठिन था मेगनाद पीछे मुणा, मेहल की ओर भागा लक्षमर ने कुछ दूर तक उसका पीछा किया फिर रुख गये, मेगनाद मेहल में घुज गया लक्षमर को मेहल की सनरचना नहीं पता थी रास्ता नहीं मालूम था विबीशन लक्षमर की दुविधा समझ गये उन्होंने एक गुप्त मार्ग दिखाया शेश काम आसान था मेगनाद मेहल में ही मारा गया अपने जेश्ट पुत्र की मृत्यू से रावन एकदम तूट गया विलाप करने लगा मूर्चित हो गया होश आया तो उसकी दशा पागलों जैसी थी क्रोध से बिलबिलाता हुआ लनका अनात हो गई अब उसका कोई सहारा नहीं अब मैं स्वयम रंक्षेत्र में जाऊंगा लक्षमन के साथ वानर सेना भी मेहल में प्रवेश कर गई थी उनके हाथों में जलती हुई मशाले थी वानरों ने लनका में जहां तहां आग लगा दी अन्ना भंडार फूंक दिये शस्त्रागार जला दिया मार काट मच गई जो भी सामने पढ़ा, मारा गया कंपन, प्रजंग, युपाक्ष, कुम्द मारे गए हनुमान ने निकुम्द, देवानतक और त्रिशिरा को मौत की नीन सुला दिया अंगद ने नरांतक का काम तमाम कर दिया लक्षमर ने अतिकाय का सिर काट डाला राक्षस सेना भाग खड़ी हुई रावन के पास अब कोई विकल्प नहीं था युद्धनाध हुआ अकेला बचा रावन युद्ध के लिए निकला फुफ कारते हुए फन कुछले साप की तरह वह जिधर मुर्ता भगदर मच जाती वानरों को भागते देख लक्षमन आगे आए धनुष बान लिये रावन के सामने अभेद्य दीवार की तरह खड़े हो गए थोड़ी ही देर में विभीशन वहां पहुँच गए उसके बाद राम उनके सामने रावन की एक न चली विभीशन को राम की सेना में देख रावन उबल पड़ा उसके लिए यह देश द्रोह था चोटे भाई का विश्वास घात उसने विभीशन पर निशाना लगाया लक्षमन ने वह बान बीच में ही कात दिया उसने दूसरा घातक बान चलाया इस बार लक्षमन बीच में आ गए उन्होंने विभीशन को अपने पीछे छिपा लिया बान लगते ही लक्षमन अचेत हो गए गेर पड़ें राम ने यह देखा उनकी आखे क्रोध से लाल हो गई आग बरसने लगी उन्होंने लक्षमन को सुग्रीव की निग्रानी में छोड़ा और रावन को चुनोती दी कहा रावन काल तुझे मेरे सामने ले आया है आज अन्याय पर न्याय की विजह होगी तेरा अंत निश्चित है उधर हनुमान लक्षमन को उठाकर रंक्षेत्र से दूर ले गए वैद्य सुषिन को बुलाया हनुमान संजीवनी बूटी लाए चिकित्सा शुरू हुई दीरे दीरे रक्त का रिसाव बंध हो गया घाव भर गया संजीवनी का प्रभाव चमतकारी था सुग्रीवने लक्षमन के स्वस्थ होने की सूचना राम तक पहुँचाए वह सिंग की भाती रावन पर तूट पड़े राम रावन युद्ध भयानक था शस्त्रों की गती से कंपा देने वाली ध्वनिया निकल रही थी हवा थम गई थी सूरज बादलों के पीछे छिप गया था शस्त्रों की चमक बिजली की तरह कौंध रही थी गड़गड आहट थी धर्रा देने वाली दोनों युद्ध अपनी पूरी शक्ती से लड़ रहे थे कोई एक रत्ती भी पीछे खिसकने को तयार नहीं कुछी देर में लगा की युद्ध समाप्त होने को है दोनों पक्ष के युद्ध हाथ बांध कर खड़े हो गए चोटे-चोटे युद्ध थम गए सबकी नजरे राम और रावन पर थी सबकी आँखे फटी रह गई पलके जुकना भूल गई उन्होंने ऐसा युद्ध पहले कभी नहीं देखा था लेकिन महासंग्राम समाप्त नहीं हुआ था रावन का एक बान राम को लगा उनके रत की द्वजा कटकर गिर पड़ी राम ने प्रहार किया बान रावन के मस्तक में लगा रक्त की धारा बह निकली बीच में युद्ध कुछ पल के लिए रुका रावन अपने महल चला गया घोड़े और रत बदलने राम को इसकी आवश्यक्ता नहीं पड़ी युद्ध फिर शुरूर हुआ अब उनके रत एक दूसरे के सामने थे युद्ध आँखों में आँखें डाल कर देख सकते थे घोड़ों के मून मिल गए थे राम के बानों ने रावन के रत का मून मोर दिया यह पराज़का संकेत था रावन हिम्मत हारने लगा जब तक वह रत खुमाता राम का एक बान उसके पार निकल गया रत मुड़ा लेकिन रावन के हाथ से धनुष छूट गया वह प्रिथवी पर गिर पड़ा मारा गया बची हुई राक्षस सेना हर बढ़ा गई जान बचा कर भागी उनका दिशा ग्यान शुन्य हो गया जिसे जिधर अफसर मिला भागा कुछ राक्षस वानर सेना की ओर दोड़ पड़े कुछ भागते हुए समुद्र में जागिरे लंका विजय अभियान पुरा हुआ राम की जैकार होने लगी कुछ समय पूर्व का रंकशेत्र एकदम बदल गया शस्त्रों की टंकार की जगे किलकारियों ने ले ली वानर सेना उच्छल कूद करने लगी समुद्र से ठंडी हवा आ रही थी शस्त्रों से उत्पन गर्मी वह अपने साथ बहा ले गई कोलाहल तुमुलनाद में परिवर्तित हो गया प्रसन्नता सर्वव्याप्ती रंकशेत्र में केवल एक व्यक्ती दुखी था शोक से व्याकुल विलाप करता हुआ अपने भाई के मृत शरीर के पास खड़ा राम ने विभीशन को समझाया मित्र शोक मत करो रावन महान योध्धा था उसकी अंत्येष्टी महानता के अनुरूप होनी चाहिए मृत्यू सत्य है उसे स्वीकार करो राम ने एक एक वानर का अभार माना सुग्रीव को गले लगा लिया लक्षमन से विभीशन के राज्या विशेक की तयारी करने को कहा चाहते थे कि रावन की अंत्येष्टी के बाद राज्टिलक हो उसमें विलम न किया जाए उन्होंने हनुमान को बुलाया अशोक वॉटिका जाने का निर्देश दिया यह संदेश आपको ही सीता तक पहुँचाना है उन्हें लंका विजय का समाचार दीजिए उनका संदेश लेकर शीगर आईए विभीशन के अंत्येष्टी से लोटने तक उनके राज्या विशेक की तयारी हो चुकी थी लक्षमन राजमहल पहुँच गए थे वानर स्वर्म कलश में समुद्र का पानी ले आए थे लक्षमन विभीशन के पास गए उन्हें साथ लेकर राज सिंघासन तक आए सोने का चमचमाता हुआ सिंघासन रतनो मनियो जटित समुद्र जल से उन्होंने सभासदों के सामने विभीशन का अभिशेक किया अब विभीशन लनका के राजा थे इस बीच हनुमान अशोक वाटिका से लोट आए राम के पास उन्होंने कहा माता सीता लनका विजय का समाचार सुनकर प्रसन हुई वे आपसे मिलने के लिए अधीर है तब तक वे भीशन वहीं आ गए थे राम उनकी ओर मुणे कहा लनका पती सीता अब भी आपकी अशोक वाटिका में है उन्हें यहां लाने की व्यवस्था की जाए वानर सेना चुहल कर रही थी अटखेलियों में लगी थी राम का निर्देश सुनकर उनकी उत्सुकता बढ़ गई सुग्रीव, जामवन्त और नल मील भी उत्सुक थे अंगद को प्रतीक्षा थी हनुमान को छोड़कर किसीने सीता को नहीं देखा था सीता आई तो सबको अपनी कलपनाओं से अधिक लगी सुन्दर, सौम्य, शांत उस सुन्दरता में एक वर्ष बादपती से मिलन की प्रसन्नता शामिल थी काश्ट इतेहास हो गया था हमारी पाठ्य पुस्तक का ग्यारवा अध्याई यहां समाप्त होता है आपसे अनुरोध है कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेर करें इस वीडियो से संबंदित कोई शिकायत या सुझाव हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें आपकी प्रतिक्रिया हमारे लिए महत्वपून है अब हम आपसे मिलेंगे इसी पाठ्य पुस्तक के बारहवे अध्याई रामका राज्या विशिक में तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए और खूबमन लगाकर पढ़ाई कीजिए जय हिंद, जय भारत